Morning. My name is Rani Bhatia. I am the teacher of class nursery. Welcome to the class nursery. Good morning childrens. आज मैं आपको एक Activity करवा रही हूँ जिसमें हमारी standing line, sleeping line, slanting lines and curve सभी चीज़ें आ जाएंगी। जिस तरह से देखिए मैंने ये एक सर्कल बनाया है, इस सर्कल में आपका कर्व हो जाएगा और ऊपर से हमने ये स्टैंडिंग लाइन की है जो नीचे तक जा रही है और इस साइड में मैंने स्लीपिंग लाइन की डॉट बनाई है और इस तरफ मैंने स्लेंटिंग लाइन की डॉट बनाई है। तो इस तरह से जैसे सन होता है, सन अपनी सन की किरणें निकलती हैं तो उसी किरणों में रेज में सन की रेज जो निकल रही है इसमें हमारी सारी लाइंस आ जाएंगी। तो इस तरह से आपको डॉट बना कर देना है और फिर इसमें आपको इस डॉट को मिलाते हुए एक कर्व बनाना है। इस तरह से आप डॉट बन मिलवाएंगे, इस डॉट को मिलाते हुए हमारा लेफ़्ट कर्व बनता है और जब हम इधर वाला डॉट मिलाएंगे तो ये हमारा राइट कर्व बन जाएगा। तो इस तरह से हमें डॉट को मिलाते हुए कर्व को कंप्लीट करना है और ये एक सन की शेप बनी हुई है। और इस तरह से जब हम ऊपर वाली लाइंस को मिलाएंगे तो हमारी ये स्टैंडिंग लाइन बन जाएगी जो हमारी नीचे तक जा रही है। तो ये हमारी स्टैंडिंग लाइन कंप्लीट हो गई। और इस तरह से जब हम साइड वाली लाइंस को मिलवाएंगे तो हमारी ये स्लीपिंग लाइन बन जाती है। और अगर हम ये वाली लाइन मिलाते हैं तो हमारी स्लेंटिंग लाइन रेडी होती है। इस तरह से आप बच्चे को समझाते भी जाएंगे कि ये हमारी स्लेंटिंग लाइन बन रही है। एक बार आप और रिपीट करेंगे तो बच्चों के माइंड में आ जाएगी कि हमने ये सारी लाइंस अभी पहले हमने बना, हम बना चुके हैं। तो इस तरह से इन सब लाइंस को भी मिलाने से हमारी एक और स्लेंटिंग लाइन बनेगी। और अब इसमें अगर आप बच्चे से कलर करवाते हैं तो बच्चे को और इंटरेस्ट आएगा करने में और बच्चा कलर को ज़्यादा, कलर Activity को बच्चा ज़्यादा पसंद करता है। और इस तरह से जैसे मैं हर ड्राइंग में बता रही हूँ आपको कि इस तरह से आपको एक आउटलाइन बना के देनी है। तो इस तरह से आउटलाइन बनाकर सिर्फ आप ड्राइंग की आउटलाइन बनाएंगे और उसके बीच में बच्चे से कलर करने को कहेंगे। तो इस तरह से ये आउटलाइन रेडी हो गई। अब आप बच्चे को बोलिए, वो बीच में कलर करेगा। तो जब बच्चा कलर करेगा तो ये कलर बाहर भी नहीं निकलेगा। तो इस तरह से हमारी एक सुंदर एक्टिविटी भी तैयार होगी और हमारी एक ड्राइंग भी कंप्लीट हो जाएगी। तो आज हमने सारी लाइंस को हमने वापस रिपीट किया है इसमें। तो इस तरह से देखिए हमारा सन तैयार हो गया और इसमें बच्चे को लाइंस की भी वापस पहचान हो गई। इस तरह से आप बच्चे को बताइएगा curve, standing line, sleeping line, slanting line. तो इस तरह से बच्चे का हाथ भी चलने लगेगा और बच्चे को एक्टिविटी करने में इंटरेस्ट भी आएगा, क्योंकि उसको कलरफुल ड्राइंग ज़्यादा पसंद आती है। बच्चा कोई भी काम करे अगर उसमें कलर करता है तो बच्चे को ज़्यादा अच्छा लगता है। Thank you.